Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम देखेंगे भारत के मैप में कि जो हमारे तटीय मैदान हैं वो कौन-कौन से हैं और किस राज्य के तहत आते हैं, और देखेंगे जो आपकी कर्क रेखा गुजरती है वो किन राज्यों से गुजरती है और साढ़े बयासी डिग्री जो आपकी रेखाएँ हैं वो किन-किन राज्यों से होकर गुजरती है। यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए जो हमारे पूरे तटीय राज्य हैं उनकी बात करें तो उनकी जो कुल सीमा है इकसठ सौ किलोमीटर लगती है। तो तटीय राज्य होते क्या हैं, आप इसको देखिए। जो ये हमारा मैप है, आपको बताया गया है कि यहाँ से देखें तो ये पूरा प्रायद्वीपीय पठार होता है और इससे साइड से जो लगा हुआ होता है यही आपका क्या होता है, प्रायद्वीपीय मैदान होते हैं। ठीक है, ये आपका पश्चिमी तट है और इधर से आपका पूर्वी तट है। और आपको पता होगा यहाँ पे क्या है, बंग, ये आपका बंगाल की खाड़ी है और यहाँ पे आपका क्या होता है, यहाँ पे अरब सागर है और नीचे इसके जस्ट है भारत के यहाँ नीचे देखेंगे तो हिंद महासागर है, यहाँ पे हिंद महासागर है, यहाँ पे बंगाल की खाड़ी है। ठीक है, और यहाँ पर आपका है अरब सागर। तो ये तीनों तरफ समुद्र है और ये आप इसका तटीय मैदान है। आइए देखते हैं कौन-कौन से तटीय राज्य हैं। पहले यहाँ से देखते हैं। देखिए पहला है आपका गुजरात, ठीक है, दूसरा आपका आता है महाराष्ट्र, तीसरा है गोवा, कर्नाटक, ठीक है, फिर आगे देखेंगे इसमें केरल, तमिलनाडु, ठीक है, और यहाँ पे आपकी इसी में टोटल जो देखेंगे आप तो केंद्र शासित प्रदेश भी चार आएंगे और नौ जो हैं हमारे सिर्फ राज्य आएंगे प्रदेश। तमिलनाडु हो गया, पांडु, पांडुचेरी हो गया जिसको पुदुचेरी कहते हैं, उसकी राजधानी भी पुदुचेरी बनाई गई है, और आंध्र प्रदेश हो गया, यहाँ से आपका उड़ीसा हो गया और पश्चिम बंगाल, ये ठीक है। ये हमारे राज्य हुए। कौन कौन से हुए देख लीजिए, गुजरात है, महाराष्ट्र है, गोवा है, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, पांडुचेरी, ठीक है। इसी प्रकार से केंद्र शासित में आपका ये लक्षद्वीप भी आएगा, ये भी भारत का ही भाग है। तो ये जो लक्षद्वीप है आपका ये, और अंडमान निकोबार, ये पूरा इतने पूरे हमारे क्या होते हैं, तटवर्ती राज्य हैं। इसी में आपका केंद्र शासित प्रदेश भी आ गया, जैसे आपको पता होगा अंडमान निकोबार हो गया, लक्षद्वीप हो गया, पांडिचेरी हो गया, ये सब हमारे क्या हैं, केंद्र शासित प्रदेश हैं। ठीक है, तो इसमें आइए देखते हैं कि कौन-कौन से तट यहाँ पर पाए जाते हैं। देखिए जो ये महाराष्ट्र वाला एरिया है और ये गोवा, इसको इतने को मिला के हम कहते हैं कोंकण तट। यहाँ से डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं कि जो कोंकण तट है कहाँ से कहाँ तक है, तो ये महाराष्ट्र के एरिया को लेके गुजरात सॉरी गोवा तक का जो है कोंकण तट है। उसके जस्ट नीचे आएंगे तो जो कर्नाटक वाला एरिया है इसे कनार या कन, कन्नड़ तट कहते हैं इस एरिए को, ठीक है। फिर उसके नीचे आप और आएंगे तो केरल वाला जो भाग है ये कहा कहलाता है मालाबार तट, ठीक है।
और आप ये जानिए कि जो पांडिचेरी है, पांडिचेरी जो है इसमें सिर्फ तीन ज़िले आते हैं। तीन ज़िले कौन कौन से हैं? जो तीन ज़िले हैं आप देखेंगे कि केरल में एक हिस्सा पड़ता है माहे, ये है आपका माहे। माहे जो है पांडिचेरी का ही एक ज़िला है। और त, और यहीं पांडिचेरी के यहीं बगल में कराईकल पड़ता है, ये कराईकल ये स्थान है, ये भी इसका ज़िला है पांडिचेरी का, और एक खुद है पांडिचेरी। तो जो उसकी राजधानी है पुदुचेरी, वो उसी का एक सबसे बड़ा ज़िला है, उसी को पांडिचेरी कहते हैं। और जो छोटा ज़िला है वो है माहे, याद रखेंगे माहे। माहे ये कहाँ है? केरल में पड़ता है, कि इससे तीन राज्य जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो आप देखा आपने कि यहाँ केरल वाला जो राज्य है इसके इस साइड के भाग को हम क्या कहते हैं? मालाबार तट कहते हैं। आगे देखिए तमिलनाडु के इधर हिस्से में अब जाएंगे तो ये होगा कोरोमंडल तट। याद रखिएगा इस साइड आपका क्या होता है, ये पश्चिमी है और ये पूर्वी तट है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं कि जो पूर्वी तट के किनारे हैं कौन-कौन से तटीय मैदान हैं। जो कोंकण तट आप देख रहे हैं, कनार या कन्नड़ तट है, मालाबार तट है, कोरोमंडल तट, ये सब क्या है? ये सब मैदानी क्षेत्र हैं, तटीय मैदानी क्षेत्र हैं। आगे देखिए जो आंध्र प्रदेश वाला हिस्सा है आपका, आंध्र प्रदेश यहाँ पे है, ये होता है उत्तरी सरकार इसे कहते हैं। और आगे बढ़ेंगे तो ये जो उड़ीसा है, उड़ीसा को कहते हैं उत्कल तट, ठीक है। और जो वेस्ट बंगाल है, पश्चिम बंगाल, वो है बैगा तट। तो याद रखेंगे तट कितने हो गए आपके, देखिए कोंकण तट है एक, फिर कनार या कन्नड़ तट है, फिर नीचे आपका था मालाबार तट है, कोरोमंडल तट, उत्तरी सरकार, उत्कल और बैगा तट, इन सबको याद रखेंगे, ये सब तटीय क्षेत्र हैं हमारे। अब आइए देखते हैं, और ये पूछा जाता है कि कौन सा राज्य सबसे ज़्यादा जलीय सीमा या तटीय सीमा की किसकी ज़्यादा है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं गुजरात बारह सौ चौदह दशमलव छः किलोमीटर है इसकी पूरी जो ये तटीय सीमा जो साझा करता है। तो इससे सबसे ज़्यादा तटीय की पूछा जाए कि कौन सा है तो वो गुजरात, और सबसे कम कौन सा है तो आपका है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल आप देख सकते हैं दो सौ दस किलोमीटर का है। सॉरी यहाँ पे आपका ये नहीं होगा, गोवा होगा सबसे छोटा। अगर केंद्र शासित इसमें देखा जाए तो आपका क्या होगा, एक सौ एक किलोमीटर है गोवा की जो सीमा है, ठीक है, तटीय सीमा, ठीक। और यहाँ पे उड़ीसा की है चार सौ चौरासी किलोमीटर है तटीय सीमा, यहाँ मेंशन किया गया है, आप देख सकते हैं, ठीक है। आइए अब इसमें ये जानते हैं, अगर ये देखा जाए कि इसके द्वीपों को मिलाकर टोटल कितनी होती है लंबाई, तो होती है सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर, याद रखेंगे। और कुल स्थलीय सीमा आपको पता ही है कितनी होती है, पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है, ठीक है, यहाँ पे ये लिखा हुआ है। आइए अब बात करते हैं कर्क रेखा की। तो आपको पता होगा कि जो कर्क रेखा है भारत को दो बराबर भागों में डिवाइड करती है, ठीक है, मैप को। तो पूछा जाता है कि, कि कौन-कौन से हैं आपके राज्य जो कि उस सीमा साझा करते हैं, तो देख सकते हैं आप। और कर्क रेखा है जो बीचों बीच से साढ़े तेईस अंश के द्वारा जाती है। तो कौन से हैं? गुजरात है, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम है। और इसका ट्रिक भी है, आप लोग जानते ही होंगे, लेकिन इसको अगर मैप के द्वारा याद करें तो ये आपको आसानी से याद हो जाएगा। और तटीय सीमा मैंने आपको बताया था कि नौ राज्य हैं टोटल और केंद्र शासित प्रदेश के भी चार पड़ते हैं। यहाँ लिखा भी है दमन दीव है, लक्षद्वीप, पांडिचेरी और अंडमान निकोबार है। ये चीज़ें याद रखेंगे। तो हम आइए देखते हैं पहले कि कर्क रेखा किन किन राज्यों से होकर गुजरती है, उसको मैप के द्वारा देखते हैं पहले। देखिए, ये आपकी कर्क रेखा ये येलो कलर से दिखाई गई है डॉटेड लाइन से, ठीक है, इसी को देखेंगे। देखिए, पहला है आपका गुजरात, आठ राज्य होने चाहिए, एक है आपका गुजरात, दूसरा है आपका मध्य प्रदेश, ये देखिए नंबर भी लिखा हुआ है, ठीक है। दूसरा आपका क्या हो गया, मध्य प्रदेश, पहला गुजरात, दूसरा मध्य प्रदेश। अब आप देख रहे हैं यहाँ से कहाँ से गुजर रही है, छत्तीसगढ़ गई है, झारखंड गई है, फिर वेस्ट बंगाल में है, ये जो छोटा वाला भाग होता है ये ये त्रिपुरा है, त्रिपुरा और ये नीचे जो है मिजोरम है। आठ राज्य हमारे कुल हो गए हैं। फिर से एक बार देख लेते हैं, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और आपका है ये मिजोरम। आठ राज्यों से होके गुजरती है, ठीक, इसको याद रखेंगे। आगे देखते हैं जो साढ़े बारह साढ़े साढ़े बयासी अंश जो जाता है अंतर, उसको देखते हैं कि क्या है, कि, कितने राज्यों से गुजरती है। तो ये टोटल आपकी कितनी है, पाँच राज्यों से होके गुजरती है। तो राज्यों को देखेंगे तो आपका यूपी है, एमपी है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, ठीक है। प्रयाग के नैनी से होके गुजरती है ये आपकी साढ़े बयासी डिग्री अक्षांश। इसको देख, इसको देखते हैं यहाँ से, देखिए मैप के द्वारा देखेंगे। अब ये लाइन कहाँ से जा रही है, तो देखिए आपका सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे आपको मध्य प्रदेश से जाती है, यूपी आपका ऊपर था, ये जस्ट ऊपर देखते हैं यहाँ से यूपी, ठीक है। आप देखेंगे तो लगभग प्रयाग यहीं पड़ता है इस एरिया में, ये उत्तर प्रदेश का मैप है यहाँ पे, तो उसके नैनी से होकर गुजरती है। तो आपका यूपी हो गया, एमपी हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, उड़ीसा हो गया और ये आंध्र प्रदेश, पांच राज्य हो गए आपके। आप इसको मैप के द्वारा एक दो बार देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा किन किन राज्यों से ये होके गुजरता है, ठीक है। और ये देखिए कि किसी में जो ये रेखा जाती है बराबर भागों में बांटती है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो राज्य इनके बीच में पड़ा है उनको भी बराबर भागों में डिवाइड करती है, किसी में इसका भाग ज़्यादा है और किसी में कम है, ठीक है। तो इस तरीके से था, इसमें आपको कुछ जानकारी मिली कि हमारे जो तटीय क्षेत्र हैं कौन-कौन से होते हैं। नौ राज्य हैं, याद रखेंगे, डायरेक्ट भी क्वेश्चन बनते हैं, एक बार फिर से जान लीजिए। नौ हमारे क्या होते हैं, स्टेट हैं पूरे, और जो चार जो है हमारे यूनियन टेरिटरी हैं जो कि तटीय सीमा को साझा करते हैं।
ठीक, और पांडिचेरी का भी ये याद रखेंगे जो मैंने आपको बताया, इसके चार ज़िले हैं, कौन कौन सा है? यमन है, पुदुचेरी है, कराईकल है और माहे है। यमन कहाँ है? आंध्र प्रदेश में पड़ता है। पांडुचेरी जो है उसी में खुद है एक, मतलब तमिलनाडु वाले में पड़ता है, कराईकल है और माहे है। ठीक, तो आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और ये केरल, तीन लगभग राज्यों में इनकी सीमाएं हैं। और सबसे छोटा माहे है, बताया है मैंने, और सबसे बड़ा जो है वो क्या है? पुदुचेरी पड़ता है आपका, उसी की उसकी राजधानी भी है। तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में नई टॉपिक के साथ फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।